हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 09 का जून 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। अगर हम अपनी बुक MHI 09 के बारे में बात करें तो इस बुक के अंदर में हमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में पढ़ना है। हमारा देश 1947 को आज़ाद हुआ तो उस इंडियन नेशनल मूवमेंट के अंदर में कौन-कौन से आंदोलन किए गए, आंदोलनों का स्वरूप किस प्रकार से था, आंदोलनों के अंदर में लोगों की भागीदारी किस प्रकार से थी, किस तरह से जन भागीदारी को विकसित किया गया आंदोलनों के अंदर में, इसके बारे में हम यहाँ पे इस बुक के अंदर में बात करते हैं। अगर आज के हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमारे पास 3 घंटे का टाइम होता है, 100 नंबर का पेपर आता है, 5 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने होते हैं और टोटल 10 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा याद रखना है, जब कभी भी आप आंसर लिखोगे, किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो आपको हमेशा वर्ड लिमिट को फॉलो करना है। 500 वर्ड के अंदर में ही अपना आंसर कंप्लीट करना है, उसी के बेसिस पे आपको नंबर मिलेंगे। अगर आप वर्ड लिमिट को नहीं फॉलो करते हो तो आपको नंबर नहीं मिलने वाले हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। साथ साथ में दोस्तों अगर हम आगे बढ़े और आगे अपना पहला क्वेश्चन देखें कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था, तो जो हमारा पहला क्वेश्चन था जहाँ पे हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्र और राष्ट्रवाद पर उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी दृष्टिकोणों के विश्लेषण कीजिए। देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन पहला वाला क्वेश्चन है ना, ये अभी मैंने दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर करवाया था लास्ट ईयर का, तो उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे। और पीछे के अगर आप 3-4 क्वेश्चन पेपर को उठाकर देख लो तो भी इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछते हुए दिख जाते हैं। बट वहाँ पे थोड़ा सा स्वरूप, जो क्वेश्चन का जो स्वरूप है ना, पूछने का जो तरीका है या फिर जो पूछा जा रहा है, जो मेन चीज़ पूछा जा रहा है, वो थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। अब यहाँ पे उपनिवेशवादी पूछा गया, यहाँ पे मार्क्सवादी दृष्टिकोण भी पूछा जा सकता है, यहाँ पे राष्ट्रवादी पूछा गया, ठीक है, यहाँ पे समाजवादी भी पूछा जा सकता है, ठीक है, औपनिवेशिकवादी दृष्टिकोण भी पूछा जाता है। तो मतलब एक ही चीज़ को अलग-अलग तरीके से घुमाकर पूछा जाता है। आपको इस चीज़ को अपने माइंड में रखना है कि किस चीज़ पे क्या आंसर आपका बन सकता है। अब देखो, सबसे पहले ना, जब कभी भी इस तरह के क्वेश्चन आप फेस करते हो तो हमारे माइंड में सबसे पहले चलता है क्या है कि उपनिवेशवादी होता क्या है, राष्ट्रवादी होता क्या है, सबसे पहला क्वेश्चन ही आता है। इस क्वेश्चन को बाद में आप समझिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है कि राष्ट्र क्या है और राष्ट्रवाद क्या है। जिस जगह पर हम रहते हैं, जो उसकी जिस जो सीमाएं हैं, भारत में मैं रहता हूँ, भारत की सीमाएं क्या हैं कि नेपाल से लग रही हैं, चीन से लग रही हैं, पाकिस्तान से लग रही हैं, बांग्लादेश से लग रही हैं, ये भारत की सीमाएं हैं और समुद्री सीमाओं से घिरा हुआ है। इस तरीके से हम भारत की सीमाएं कहते हैं। मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली की सीमाएं क्या हैं कि हरियाणा, पंजाब, इन सबसे लगी हुई हैं सीमाएं, इस तरह से मतलब पूरा सटा हुआ है, एक तरीके से हम मान के चलते हैं, ठीक है। तो जब ये सीमाएं हैं ना, तो उसको हम एक राष्ट्र के तौर पे कहते हैं, जिसका एक जमीन, जिसकी एक पूरी व्यवस्था और उसकी जो सीमाएं होती हैं उसको एक राष्ट्र का दर्जा देती हैं, ठीक है। अब उसके अंदर में राष्ट्रवाद क्या आता है, जिस जगह पे मैं रह रहा हूँ उसके प्रति जब मेरी भावना बहुत ज़्यादा व्याकुल हो जाती है कि हाँ ये चीज़ मेरा है, ठीक है, ये मेरा ऐसा होना चाहिए था, ये मेरा राष्ट्र है, इसके साथ ऐसा होगा, ये करना चाहिए, वो होना चाहिए, ठीक है। जब हम अपने राष्ट्र के प्रति जो संवेदनाएं व्यक्त करते हैं तो उसको राष्ट्रवाद कहते हैं। हाँ, आज के समय में आप देखोगे कि भारत के प्रति, भारत विदेश में भी कोई व्यक्ति जाता है तो वहाँ पे भारत माता की जय, वहाँ पे वो फील प्राउड करता है जब वो सुनता है कि I am from India, ठीक है, वो फीलिंग जो प्राउड होता है ना, वो वहाँ पे राष्ट्रवाद का काम करता है, ठीक है। जब वहाँ पे कोई देश के लिए जब अच्छी बातें सुनता है, ठीक है, भले ही उससे हमारा लेना देना कुछ ना हो, हमारे उससे कोई प्रॉफिट ना हो, पर जब देश के लिए हम अच्छी बातें सुनते हैं तो वहाँ पे जब वो फीलिंग होती है वो राष्ट्रवाद कहलाती है। सिंपल सा लैंग्वेज जो आपको समझ में आए, ठीक है। बुक की लैंग्वेज में नहीं बता रहा कि बुक में क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है, मैं वो बता रहा हूँ जो आपको समझ में आए और आप एग्जाम टाइम तक आप उसको याद रख पाओ, उसके बेसिस पे आप बनाकर लिख पाओ, या फिर जैसे भी आपको माइंड में रहे तो इसके बेसिस पे आप लिख पाओ, वो मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो क्वेश्चन क्या आता है, यहाँ पे क्वेश्चन आया है उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी दृष्टिकोण को बताना है। क्या बताना है इसके अंदर में, राष्ट्र और राष्ट्रवाद क्या है, ठीक है। कल का जो मैंने क्वेश्चन पर सॉल्व करवाया था उसके अंदर में सेम क्वेश्चन आया हुआ था, जहां पर हम बात कर रहे थे कि मार्क्सवादी और राष्ट्रवादी दृष्टिकोण को बताइए या राष्ट्रवादी को दृष्टिकोण को बताइए। तो आज मैं यहाँ पे उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी दृष्टिकोण की हम बात करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब देखो राष्ट्र समझ में आ गया कि राष्ट्र होता क्या है, राष्ट्रवाद समझ में आ गया कि राष्ट्रवाद होता क्या है, उपनिवेशवादी होता क्या है, उपनिवेशीकरण, उपनिवेशवादी, उप मतलब क्या, किसी के ऊपर, निवेश मतलब क्या, इन्वेस्टमेंट। और जब कोई देश किसी को अपना गुलाम बनाता है, उसके ऊपर अपना इन्वेस्टमेंट करता है, इन्वेस्टमेंट मतलब हर बार नहीं होता कि पैसा लगाया शेयर मार्केट जैसा, ऐसा नहीं। किसी को जब हम अपने नीचे रखते हैं, किसी को अपना जब गुलाम बनाते हैं, किसी के ऊपर जब हम अपना आधिपत्य कायम करते हैं, तो उसको हम उपनिवेश कहते हैं, ठीक है। तो उपनिवेशवादी दृष्टिकोण मतलब क्या, जो उस विचारधारा को, जैसे मैंने आपको गुलाम बनाया, मैं आपके घर में आया और आपके घर पे ही कब्जा कर लिया पूरी तरह से, ठीक है, और जो मेरी इस चीज को सपोर्ट करते हैं तो उनको हम कहेंगे उपनिवेशवादी, ठीक है, विचारक या फिर उपनिवेशवादी दृष्टिकोण, ठीक है। मान लो मैं गया आपके घर पे और आपके घर पे जाने के बाद आपके घर पे ही कब्जा कर लिया मैंने, और मेरे 10-12 दोस्त हैं जो मेरी चीज़ों को अच्छा बता रहे कि नहीं नहीं यार जो इसने किया ना वो बहुत अच्छा काम किया, तो वो क्या हुआ, वो उपनिवेशवादी दृष्टिकोण उनका कहलाएगा, जो उनकी विचारधारा है, ठीक है। वहीं पर राष्ट्रवादी विचारधारा क्या कहता है कि मैं अपने देश में रहता हूं और अपने देश के प्रति जो प्रेम व्यक्त करता हूं कि मेरा देश ऐसा होना चाहिए, मेरा देश ऐसा होना चाहिए। आज के समय में अखंड भारत की कल्पना करते हैं कि जो मौर्य साम्राज्य सम्राट अशोक के टाइम पे जो भारत था वो भारत होना चाहिए, अखंड भारत की हम बात करते हैं, हिंदुत्व की बात करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, वो एक तरह से राष्ट्रवाद, जो कट्टर राष्ट्रवाद है ना, वो दिखता है वहां पे, उसकी झलक हमें वहां पे दिखती है, ठीक है, समझ में आता है। अब देखो यहाँ पे हम दोनों क्वेश्चन के अंदर में क्या बात करते हैं कि जैसे उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी के अंदर में विश्लेषण करना है कि दोनों का क्या मानना था राष्ट्र और राष्ट्रवाद को लेकर। तो उपनिवेशवादी ये मानते थे कि भारत कभी भी राष्ट्र रहा ही नहीं यार, पहले से नहीं था राष्ट्र, छोटे छोटे टुकड़ों में बटा हुआ था। पर राष्ट्रवाद का ये मानना था कि भारत स्टार्ट, स्टार्टिंग से ही राष्ट्र था, ठीक है, एक बहुत पुराना राष्ट्र था, ये मानकर चलता है राष्ट्रवादी, पर उपनिवेशवादी इस चीज़ को नकारता है, ठीक है। साथ साथ में कहता है कि भारत को राष्ट्र के रूप में स्वीकार नहीं करते, उपनिवेशवादी जो थे वो स्वीकार नहीं करते कि भारत एक राष्ट्र था, इसके विपरीत जो राष्ट्रवादी थे उसको स्वीकार करते हैं। और इनके अनुसार माना गया, राष्ट्रवादी के अनुसार माना गया कि एक प्राचीन काल से ही भारत क्या था, एक राष्ट्र के रूप में था, राष्ट्र था, ये मानकर चलते हैं। उपनिवेशक विचारक जो थे भारत की विविधता और एकता पे सवाल उठाते हैं कि भारत के अंदर में डाइवर्सिटी तो है पर एकता नहीं है, लोग एकता के साथ नहीं रहते, ये मान के चलते हैं। पर वहीं पर अगर आप राष्ट्रवादी की बात करो तो कहते हैं राष्ट्रवादी कहते हैं एकता के अभाव को जो अस्वीकार करते हैं, वो मानते नहीं भैया, कहते हैं कि भैया भारत के अंदर में एकता है। कल मैं भी ट्विटर पे भारत की एकता को देखा मैंने, क्योंकि कल आदि पुरुष मूवी आई हुई थी तो उसका रिव्यू मैं चेक कर रहा था ट्विटर पे कि किस तरह का रिस्पॉन्स है। मैंने ये देखा कि दो लॉबी में बटा हुआ है हमारा इंडिया, ठीक है, जो एक सही बोलता है गलत बोलता है, इस तरह की लॉबी है। कल दोनों लॉबी जो थी एक ही चीज़ बोल रही थी कि मूवी गलत है, ठीक है, तो वो मतलब क्या वो एकता को दिखा रहा है। मैं वहाँ पे बस कुछ और नहीं बोलना चाहता, मैं नॉर्मली कमेंट की क्या एकता थी। तो राष्ट्रवादी यहाँ पे एकता को बताते हैं कि एकता थी भारत के अंदर में, बट यहाँ पे उपनिवेशवादी जो थे वो उसको नहीं मानते, उसको नकारते हैं कि भारत के अंदर में एकता नहीं थी। इसी तरीके से आप आगे बात करोगे तो उपनिवेशिक जो विचार था पूरा, जो उपनिवेशिक उपनिवेशवाद का भी जो पूरा विचार था, यहाँ पे वो मानते कि राष्ट्रवादी उपनिवेशिक इनके मतलब भारत का इतिहास लेखन नहीं है, कुछ चीज़ें नहीं है, मतलब जो कमियां है ना उसको वो डिफाइन कर रहे होते हैं कि किस तरीके से भारत चल रहा है। पर वहीं पर अपने भारत को यहाँ पे डिफेंड कर रहे होते हैं राष्ट्रवादी कि हमारे अंदर में ये चीज़ें हैं, हम इस तरीके से चल रहे हैं, हमारे पास ये खासियत है, ये खासियत नहीं है, इस तरीके से राष्ट्रवादी यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से आप दोनों क्वेश्चंस के जो ये दोनों टॉपिक है ना, उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी, दोनों को डिफाइन करके लिख सकते हो। और आप जो शुरुआत के तीन लेसन है ना, ठीक है, तीनों लेसन को थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि तीनों लेसन्स में से ना इस तरह के क्वेश्चन बनकर आते हैं कि उपनिवेशवादी के ऊपर में बताइए, मार्क्सवादी लेखन की बुनियादी क्या था, राष्ट्रवाद को लेकर मार्क्सवादियों ने क्या लिखा, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन बनकर आते हैं। राष्ट्रवाद का नजरिया क्या था, मार्क्सवाद का नजरिया क्या था, ये बताइए। तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इनको थोड़ा आपको ध्यान से पढ़ने की जरूरत है, जिसके बेसिस पे आप अच्छे से आंसर लिख पाओगे। क्योंकि कई बार क्वेश्चन ना घुमा फिरा के आर्थिक संदर्भ में भी बनता है क्वेश्चन कि भारत के राष्ट्रवाद को आर्थिक संदर्भ में बताइए, आर्थिक संदर्भ में किस इतिहासकार का क्या मानना था ये बताइए, ठीक है। तो इसके संदर्भ में भी अलग अलग एंगल से आपको पढ़ना है क्वेश्चन को, क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन बनना कंपलसरी है और कंफ्यूज होकर हम आंसर लिख नहीं पाते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या होता है, यहाँ पे जब भी हम आंसर लिखते हैं, मैंने कई बार देखा है, क्योंकि देखो एक यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा वीडियो से जरूरी चीज़ मैं आपको बताऊं तो हम कई बार क्वेश्चन पेपर को छोड़कर आते हैं। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है कि हमें आंसर पता है पर हमें क्वेश्चन ही समझ में नहीं आया। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा हुआ है नागरिक अवज्ञा आंदोलन। अब यहाँ पे सोचेंगे सब जो नॉर्मल ऊपर ऊपर से पढ़ के आए ना बच्चे, ठीक है, वो ये सोचेंगे कि सर आपने सवज्ञा आंदोलन तो पढ़ाया था, ठीक है, असहयोग आंदोलन तो पढ़ाया था, पर नागरिक अवज्ञा आंदोलन क्या है? अब यहाँ से कहाँ से आ गया नागरिक अवज्ञा आंदोलन? तो देखो असहयोग आंदोलन आपने पढ़ा, ठीक है, सवज्ञा अवज्ञा आंदोलन पढ़ा, जो भी आपने पढ़ा ना, अवज्ञा आंदोलन सवज्ञा आंदोलन जो भी पढ़ा ना, ठीक है, वो सारे सिमिलर ही हैं। नागरिक मतलब क्या, जन, जो नागरिक मतलब लोग, जो आम लोग, ठीक है, जो अंग्रेजों की बात मानने से मना कर दिया कि हम इस बात को नहीं मानेंगे, जो उनके कानून थे उसको इनकार कर दिया, तो उसके कारण से उसको सविनय अवज्ञा आंदोलन बोला गया, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन बोला गया। यहाँ पे नागरिक का मतलब क्या है, कौन मानने से इनकार किया, नागरिक मानने से इनकार किया ना, जो वहाँ के लोग थे, जन थे, वो मानने से इनकार किया ना।
तो क्वेश्चन पेपर को इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करवाता हूँ जिससे आपको पता चले कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, क्वेश्चंस के अंदर में कौन-कौन से वर्ड यूज किए जा सकते हैं, पूछने का तरीका क्या है। क्योंकि आप जितने ज़्यादा मतलब क्वेश्चन पेपर को समझ पाओगे, कि जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन पेपर से फैमिलियर रहोगे, उतनी अच्छे तरीके से आप अच्छे से लिख पाओगे आंसर को, उतने अच्छे नंबर मिलते हैं आपके एग्जाम के अंदर में। यहाँ पे हम दूसरे क्वेश्चन में बात करते हैं नागरिक अवज्ञा आंदोलन के बारे में, जिसका मतलब होता है सिंपल सा सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, जो 1922 के अंदर में जब गांधी जी का असहयोग आंदोलन स्थगित हो जाता है, उसके बाद के जो वातावरण था उसके बाद में यहाँ पर स्टार्ट किया जाता है सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसकी जो पूरे देश के अंदर में एक तरह से जो असहयोग आंदोलन जब स्थगित किया गया तो एक तरह निराशा का वातावरण पूरे देश के अंदर फैल गई और भारतीय राष्ट्रीय जो कांग्रेस था उसकी सदस्यता के अंदर में कमी आई। धीरे धीरे उसके मतलब गांधीवादी जो रणनीति था उसके ऊपर से विश्वास उठने लगा लोगों को, उनको मानना था कि यार गांधीवादी रणनीति सक्सेसफुल नहीं रही, ठीक है। जो नवयुवक जो वर्ग क्रांतिकारी वर्ग था वो अलग अलग तरह के हिंसक कदम उठाने पर मजबूर होने लगे। 1920 के दशक के अंदर में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस था उसके अंदर में मुसलमानों ने मुंह मोड़ लिया, कांग्रेस को साथ छोड़ने लगा। उसके बेसिस पे फिर आगे क्या होता है, लोगों की जो आर्थिक स्थिति थी बहुत ज़्यादा दयनीय खराब हो गई, महंगाई अपने चरम पर पहुंच गई, मजदूरों का जो जीवन था वो बदतर होता चला गया, ठीक है। आंदोलन करना चाहते थे लोग पर उनका कोई समर्थन नहीं मिल पा रहा था। उसके साथ साथ में भारतीय व्यवसायिक तथा औद्योगिक वर्ग में असंतोष था, ठीक है। 1928 में कलकत्ता के अंदर में अधिवेशन हुआ जिसमें सरकार को अंतिम चेतावनी दी गई और 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को नेहरू रिपोर्ट के बाद, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन करने पर विवश किया गया, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन का, ठीक है, यहाँ पे विपुल फूका गया, ये आप बोल सकते हो, ठीक है। इस आंदोलन का जो उद्देश्य था पूर्ण स्वराज्य रखा गया कि जो हमें चाहिए पूर्ण स्वराज चाहिए। पूर्ण मतलब क्या, पूरा, स्व मतलब अपना, राज मतलब अधिकार जो, या फिर पूरा जो मतलब एक तरह से सत्ता, ठीक है, अपना सत्ता हो, ये उन्होंने मांग रखी थी सविनय अवज्ञा आंदोलन का, जो 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जब नेहरू जी ने अपना नेहरू रिपोर्ट सबमिट किया था उसके बाद ये आंदोलन स्टार्ट होता है। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को लॉर्ड इरविन इंग्लैंड से लौटने की लौटने की घोषणा करते हैं। उसके बाद में भारत का जो औपनिवेशिक स्वराज्य की स्वराज्य प्रदान किया जाएगा, इस तरह की घोषणा की जाती है और आगे चल के इसको चला चल बढ़ाया जाता है, ठीक है। तो किस तरीके से सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, क्या क्या चीज़ें उसके अंदर में हुई, कौन कौन सी रणनीतियाँ बनाई गई, क्या इंपैक्ट पड़ा, ये सारा कुछ आपको एक टिप्पणी बेसिस पे आपको क्वेश्चन को लिखना होता है और अच्छे नंबर बन जाते हैं, बीस नंबर कहीं नहीं जाते इस क्वेश्चन के अंदर में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें हम यहाँ पर, तो यहाँ पे हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रवाद की स्थापना में योगदान देने वाले विभिन्न कारकों की वर्णन कीजिए। अब देखो यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जब हम बात करते हैं कि किस तरह का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारतीय राष्ट्रवाद की राष्ट्रवाद की जो विचारधारा था वो कैसे पनपी भैया, कैसे बढ़ी आगे, बहुत बड़ी बात है किस तरह से बढ़ी। अब राष्ट्रवाद की विचारधारा आई कैसे, तो बहुत सारे इतिहासकारों में यहाँ पे मतभेद है। कुछ बोलते हैं कि राष्ट्रवाद की जो विचारधारा थी वो बहुत पहले से भारत के अंदर में पहले से विद्यमान थी, पर कुछ बोलते थे कि ये जो समय था समय के साथ में बनता गया, जैसे उपनिवेश वाद यहाँ पे जब कायम होता है, जब हम अंग्रेजों के गुलाम बनते हैं, जिस तरह की भारत के अंदर में परिस्थिति होती है, उस परिस्थिति के बाद राष्ट्रवाद की विचारधारा पनपती है, कुछ का ऐसा मानना है। तो हम दोनों चीज़ों को लेकर चलते हैं। यहाँ पे कहा जाता है कि जैसे 1817 के अंदर में, 1817 में जो हिंदू कॉलेज था, ठीक है, उसके उसको स्थापित किया गया। और अठारह धीरे धीरे क्या किया गया, जो हिंदी जैसी जो शिक्षा थी, भारतीय शिक्षा पद्धति थी, उसको बंद करने की कोशिश की गई, गुरुकुल जैसे व्यवस्था को बंद करने की कोशिश की गई, अंग्रेजी शिक्षा को थोपने की कोशिश की गई लोगों के ऊपर में, ठीक है, लोगों को शिक्षित करने के लिए अंग्रेजी शिक्षा को थोपा गया। तो इन सब तरह की चीज़ें चली जाए चलाई जा रही थी भारत के अंदर में, जिसका स्टार्टिंग में तो काफ़ी सारे जो लोग थे वो समर्थन कर रहे थे कि हाँ ये चीज़ें तो अच्छी हैं भारत के लिए, ये मान के चला जा रहा था। पर धीरे धीरे ये देखा गया कि जो व्यवस्था है हमारी, जो मेन मूल चीज़ें हैं उसको ख़त्म करता हुआ चला जाएगा। तो उसके बाद कुछ लोग उठ खड़े हुए जो इसके विरोध में उठे और जो उनकी विचारधारा थी वही राष्ट्रवाद की विचारधारा बनती है जब वो उसको विरोध करना शुरू करते हैं। दूसरी चीज़ क्या देखी गई कि जो हमारी मूल पद्धति थी शिक्षा की या जो बाकी चीज़ें थी उसको यहाँ पे धीरे धीरे करके ख़त्म करने की कोशिश की गई अंग्रेजों के द्वारा, ठीक है, जो हमारी शिक्षा पद्धति थी उसको ख़त्म करने की कोशिश की गई। तो स्टार्टिंग में तो लोगों ने सपोर्ट किया, पर धीरे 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 उसको ख़त्म किया गया। और किस तरह से उनको ख़त्म करने की कोशिश की गई, तो उनको लालच दिया गया नौकरी का कि आपको भैया नौकरी मिलेगी, पैसा मिलेगा, सरकार में प्रतिष्ठित पद मिलेगा, आप सनातन हो जाओगे, आप ग्रेजुएट हो जाओगे, आप पोस्ट ग्रेजुएट हो जाओगे, आप डॉक्टर बन पाओगे, आप इंजीनियर बन पाओगे। इस तरह का उनको लालच दिया गया, जिसके बेसिस पे जिसके बेसिस पे उन्होंने मतलब ये सारी चीज़ें स्थापित किया। बाद में जो लोग थे वो धीरे धीरे जागरूक होते चले गए और यहाँ पर वो इनको इनका विरोध करना शुरू करते हैं और वही जो विरोध होता है राष्ट्रवाद के तौर पे जाना जाता है, ठीक है। अब किस तरह की जो व्यवस्था था ब्रिटिश भारत के अंदर में, जैसे धन निकासी चीज़ें, धन निकासी किया जा रहा था। अब जिस व्यक्ति का धन निकाला जा रहा था तो वो तो उसके लिए बोलेगा ना कि भैया ये धन लेके जा कहाँ रहे हो, मेरे भारत में तो लगा नहीं रहे, तो उसके खिलाफ बोलेगा ही बोलेगा। तो वहाँ पर ये चीज़ें, इस तरह के जो सेंटिमेंट थे वो यहाँ पे ग्रो करते हैं और वही राष्ट्रवाद का कारण का कारण बनते हैं। चंपारण आंदोलन हुआ। चंपारण आंदोलन के अंदर में पूरी नील खेती, जो नील की खेती की जाती थी उसका पूरा बवाल कटा। बवाल कटने का मतलब क्या होता है यहाँ पर, मैं कहने का मतलब ये कि चंपारण आंदोलन हुआ जब गांधी जी का एक तरह से पहला आंदोलन जिसको माना जाता है, ठीक है, चंपारण आंदोलन, जहां पर नील खेती के विरुद्ध में गांधी जी खड़े हुए। गांधी जी को सबसे पहले समझ में आता है कि what is the power of people, people की पावर क्या है वो समझ में आ जाता है, ठीक है। मैं कभी किसी आंदोलन का पार्टिसिपेट नहीं किया, कभी मैंने किसी आंदोलन को देखा नहीं, बट मैंने जब अपने स्कूल टाइम पर था तब उस समय दिल्ली के अंदर में अन्ना हजारे जी का आंदोलन चल रहा था जो भ्रष्टाचार के विरुद्ध था, जन लोकपाल बिल के लिए था, ठीक है। आज तक तो मैं अभी दो दिन पहले जन लोकपाल बिल को सर्च कर रहा था कि जन लोकपाल बिल आ गया क्या, मुझे पता ही नहीं चला, शायद ऐसा करके सर्च कर रहा था मैं। मैं मतलब अभी पढ़ाने के लिए बैठा हूँ, आप यकीन करो मैं झूठ नहीं बोल रहा, सच बोल रहा हूँ।
क्योंकि मुझे खुद ही याद नहीं था यार जन लोकपाल बिल आया कि नहीं आया, क्योंकि मेन मोटिव तो उस आंदोलन का यही था जन लोकपाल बिल का। तो आंदोलन का किस तरह का स्वरूप होता है, जिस टाइम पे मैं पढ़ रहा था और जब मैं अन्ना हजारे का जो आंदोलन देख रहा था, वो मुझे समझ में आया कि लोग किस तरह पागल हैं। कि अभी अगर कोई सरकार का बंदा उनके हाथ में पड़ जाए लोगों को ना, तो उसको उसका मतलब ना सात पुश्ते का नाम मिट जाए, ये मुझे लग रहा था उस टाइम पे देख के, लोगों का जो आक्रोश था वो देखकर, ठीक है। तो गांधी जी जब पहली बार चंपारण आंदोलन करते हैं, चंपारण में जाकर आंदोलन करते हैं, लोग उनका जो समर्थन करते हैं, लोगों का पहले तो थिंकिंग ये होती है कि यार ये सूखा सा आदमी हमारे लिए क्या करेगा, ठीक है, अंग्रेज तो उसको उठा के ऐसे ही फेंक देंगे। पर जो पावर होती है लोगों की वो गांधी जी को समझ में आती है, लोगों को गांधी जी की पावर समझ में आती है। गांधी जी वहाँ से सुपर हीरो बनकर निकलते कि हाँ ये बंदा है जो हमें आज़ादी दिला सकता है, ये बंदा है अगर ये बोल देना रात तो रात तो दिन तो दिन, वो वहाँ पे करते हैं। और अंग्रेज भी गांधी जी की पावर को समझ पाते हैं, ठीक है। गांधी जी जो उस समय तक अभिन्न थे लोगों की पावर से, वो उस पावर को समझ पाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक ना चैप्टर रेकमेंड करूँगा, वो आप जरूर पढ़ना, जिसके बेसिस पे आप उस समय के जो टाइम पीरियड था चंपारण आंदोलन का, वो आप बहुत अच्छे से समझ पाओगे। ट्वेल्थ की बुक के अंदर में, इंग्लिश की जो बुक है उसके अंदर में एक चैप्टर है इंडिगो करके, ठीक है, उसको जरूर पढ़िएगा। जिस समय क्या स्थिति रही होगी, नील जो की खेती की जाती थी उस समय की क्या स्थिति रही होगी नील खेती की, वो आपको समझ में आएगा। अब देखो नील की खेती जब थी उसके वो बेसिस पे क्या था, अब लोगों को वहाँ पे पावर समझ में आई, जिसके बेसिस पे वहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा उग्र होती चली गई, ठीक है। और जो धीरे धीरे जो अलग अलग तरह के जो कानून व्यवस्था लागू किया जा रहा था, ठीक है, अधिकार लागू किए जा रहे थे, जो हस्तक्षेप था भारत के जो धर्म नीति राज्य व्यवस्था के अंदर में जो हस्तक्षेप था, ठीक है, भारत को जिस तरीके से प्रस्तुत किया जा रहा था, उनकी जो इतिहास था, संस्कृति थी, उसके अंदर में जो हस्तक्षेप किया जा रहा था, उसके बेसिस पे भी राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा उग्र होती जा रही थी और यहीं पर योगदान होने का कारण ये सारा माना जाता है। और भी बहुत सारे रीजंस है, मैं तो कुछ आपको ऊपर ऊपर का बता रहा हूँ घुमा फिरा के कि ये चीज़ ऐसे था जो आपके माइंड में सेट रहे। और भी यहाँ पर अगर आप अपनी बुक पढ़ोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भारत के राष्ट्रवाद के अंदर में दिख जाती है, ठीक है। अगले चैप्टर, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, जहाँ पे हम बात करते हैं नेहरू रिपोर्ट की, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट की विशेषता क्या थी, इस रिपोर्ट के प्रति विभिन्न प्रकार के विरोधों की चर्चा कीजिए। अब देखो जब हम बात करते हैं नेहरू के रिपोर्ट की, तो नेहरू रिपोर्ट है क्या, सबसे पहले तो ये कंफ्यूजन रहता है। देखो 1927 के अंदर में मद्रास के अंदर में एक अधिवेशन होता है, ठीक है, जिसको हम सर्वदलीय सम्मेलन के तौर पे जानते हैं, जिसको नेहरू रिपोर्ट भी बोलते हैं, जहां पे सभी प्रकार के जो भारत के अंदर में जितने भी दल थे वो सभी एक जगह आते हैं, ठीक है। इससे पहले क्या रहता है कि भारत सरकार का जो अधिनियम था 1919, जिसका कांग्रेस विरोध कर रहा था, असंतुष्ट था उस अधिनियम से, जिसके बेसिस पे नेहरू रिपोर्ट बनाई जाती है कि भैया हम इस चीज़ को खिलाफ हैं, ये चीज़ सही नहीं है, ठीक है। और वहाँ पे स्वराज्य की स्वराज पार्टी का गठन किया जाता है 1923 के अंदर में, जिसका उद्देश्य क्या होता है, असेंबली को कैंसिल करना, ठीक है। कैंसिल के माध्यम से सरकार के जो विधाय विधेयी होता है, जो मतलब जो कानून होते हैं उसमें बाधा डालना, इस तरह की कुछ सफलताएं मिली होती हैं, मतलब उसके बेसिस पे ये स्वराज पार्टी का गठन किया जाता है। और वहीं से सर्वदलीय सम्मेलन का स्टार्ट होता है और नेहरू रिपोर्ट दी जाती है उसके बेसिस पे कि क्या स्थिति रही थी 1919 के अधिनियम के बेसिस पे, क्या कंडीशन रहा देश के अंदर में, लोगों का क्या मत है, वो उसके बेसिस पे नेहरू रिपोर्ट को पेश किया जाता है। नेहरू रिपोर्ट रिपोर्ट को पेश आ, मतलब जो 1927 में मद्रास के कांग्रेस जो अधिवेशन होता है जहां पे साइमन साइमन कमीशन का बहिष्कार किया जाता है और संविधान कमेटी को तैयार करने का प्रस्ताव पास किया जाता है, जिसमें सर्वदलीय बैठक होती है, जिसमें कांग्रेस, मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा जैसे जो संगठन होते हैं वो शामिल किए जाते हैं और अन्य सदस्य जो संगठनों के जो सदस्य थे वो उसके अंदर में शामिल होते हैं। ठीक है, साथ साथ में संविधान तैयार करने के लिए पूर्ण जो मतलब पूरा स्टेट जो होता है किस तरह का रूल होगा, ठीक है, किस तरह का रेगुलेशन होगा, कौन कौन इसमें पार्टिसिपेट कर पाएगा, कहाँ से कौन सा सदस्य किस तरह से पार्टिसिपेट करेगा, कहाँ से किसको आना है, कहाँ से नहीं आना, वो सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाता है, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। नेहरू कमेटी की जो नियुक्ति थी, साइमन कमीशन नियुक्ति का जवाब था, ठीक है, जिसके अंदर में अंग्रेजी चुनौती किस प्रकार का था उसका उत्तर भी दिया गया कि अंग्रेजी किस तरह का क्या प्रॉब्लम्स फेस करने वाले हैं और क्या हमारे सामने किस तरह की प्रॉब्लम्स रहेंगे, उसके ऊपर में भी यहाँ पे बातचीत की गई थी। नेहरू रिपोर्ट की अगर आप विशेषताओं की बात करते हो तो नेहरू ने इसके अंदर में कई सारे सुझाव दिए थे, जिसमें प्रांतीय जो प्रांतीय परिषद है उसमें निर्वाचन सदस्यों की जो सीट है वो 200 सीटों वाली होनी चाहिए, 200 सदस्य वाली होनी चाहिए, उसके बारे में बात करते हैं। वयस्क मताधिकार के बारे में बात करते हैं, जो वो बड़े लोग हैं उनको मताधिकार का अधिकार मिले, ठीक है, और निर्वाचित जो सदस्य 500 प्रतिनिधि सभा का निर्माण करा जा सके, इसके बारे में बात करते हैं। गवर्नर जनरल और गवर्नर कार्यकारी परिषद में सहायता हो, काम करें, इसके बारे में बात करते हैं। नेहरू रिपोर्ट को कार्यसंघी पहलू नहीं था, ये भी माना जाता है। 1919 अधिनियम के विकेंद्रीकरण की बात कही गई इसके अंदर में। अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास थी, इसके बारे में बताया गया। रिपोर्ट में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा की गारंटी कहाँ गई, इसके बारे में पूछा गया, ठीक है। साथ में दृष्टि के तीन प्रस्ताव पेश किए गए, जिसमें आत्मनिर्णय की पहचान होना, प्रस्तावित संविधान और धर्म ईमान के बारे में बात की जाती है। मतलब किस तरीके से क्या समाज के अंदर में स्टेटस था उस टाइम पर, क्या चीज़ें किस तरीके से चल रही थी, इन सभी टॉपिक्स के ऊपर में इस नेहरू रिपोर्ट के अंदर में बात की गई। इसका जो विरोध होता है, लोग आपस में विरोध भी करते हैं, कुछ पार्टी होता है इसका समर्थन करने से मना करते हैं, जैसे मुस्लिम लीग पार्टी जो थी इसके विरोध में उतरती है, इसके समर्थन नहीं करती है, अंग्रेज कहीं पे इसको तोड़ने की कोशिश करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं इस पूरे रिपोर्ट के अंदर में, यहाँ पे आप बता सकते हो। लास्ट टाइम जब ये क्वेश्चन पेपर आया हुआ था तो उस समय ये वाले रिपोर्ट, जो रिपोर्ट वाला क्वेश्चन था वो बहुत सारे स्टूडेंट ने छोड़ दिया था। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या था कि ये बहुत कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन लग रहा था उस टाइम पीरियड पे कि नेहरू रिपोर्ट है क्या, किस तरीके से कौन सी रिपोर्ट। तो यहाँ पे सिंपल सी बात ये होती है कि 1919 में एक अधिनियम लाया गया, उसके बेसिस पे नेहरू जी ने एक रिपोर्ट तैयार करी कि भारत की स्थिति क्या है, उनकी मांग क्या है, किस तरीके से कौन सी मांग आगे बढ़ाई जा रही है, क्या उस मांग के अंदर में किन किस चीज़ किन किन चीज़ों के लिए आवाज़ उठाई गई है, उन सभी चीज़ों के बेसिस पे एक समरी तैयार की गई थी, निष्कर्ष तैयार किया गया था और वो वहाँ पे रखा गया था उनके सामने, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। औपनिवेशिक काल के दौरान देसी रियासतों में हुए प्रजातांत्रिक आंदोलन की चर्चा कीजिए। अब देखो, औपनिवेशिक काल के दौरान प्रजातांत्रिक आंदोलन होते क्या हैं? देसी रियासतें मतलब क्या कि जो छोटे छोटे राज्य थे ना, अलग अलग राजा महाराजाओं के हाथ में थे, उनको हम देसी रियासतें कहते हैं। अब देखो, प्रजातांत्रिक आंदोलन था क्या? अब धीरे धीरे ना लोगों के अंदर में लोकतंत्र को लेकर जागरूकता फैलने लगी कि भैया हमें आज़ादी चाहिए, लोकतंत्र चाहिए, ऐसा प्रजातांत्रिक आंदोलन होने लगा। प्रजातांत्रिक मतलब क्या? लोकतंत्र। प्रजा मतलब क्या? लोग। और तांत्रिक मतलब क्या? व्यवस्था। जहाँ पे लोगों की व्यवस्था हो, लोकतंत्र का भी मतलब यही होता है। पिछली बार जब क्वेश्चन आया ना तो आधा यहाँ पे प्रजातांत्रिक लिखा हुआ था तो बोलते सर बुक में तो लोकतांत्रिक था, ठीक है, नकल मारने में भी नहीं बने कि लोकतांत्रिक था बुक में, यहाँ पे प्रजातांत्रिक आ गया, मिला ही नहीं प्रजातांत्रिक वाला क्वेश्चन। यहाँ पे मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ। तो प्रजातांत्रिक को भी लेकर कंफ्यूज थे, तो प्रजातांत्रिक मतलब लोकतांत्रिक। देखो, जो देसी रियासतें थे ना, उनका जो मेन होता था, राजा लीड करता था, राजा के ही अंडर में सारे काम होते थे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या किया गया, प्रतिनिधिक मूलक परिषद की स्थापना की गई उसके अंदर में, ठीक है। जो एक प्रति पर, परिषद हो जिसमें एक व्यक्ति उसको पूरा फेस, पूरे सोसाइटी का, पूरे स्टेट का जो फेस हो वो बने, इसकी स्थापना की गई, जिसमें सबसे पहले मैसूर का नाम आता है और जिसकी स्थापना 1881 में की गई थी। प्रतिनिधि मूलक की स्थापना, जो एक पूरे स्टेट को फेस बने कि हाँ ये इसको लीड करने वाला है, इस तरह की स्थापना। 1907 में एक विधायिका ऊपरी सदन के अंदर में शुरू हुआ, ठीक है। इसी प्रकार का जो त्रावणकोर है, त्रावणकोर की आप बात करो, बड़ौदा की बात करो, आदि में इसी तरह की सभा का गठन किया गया, ठीक है। अधिकांश सदस्यों के अंदर में राजा के वफादार होते थे, जो भी सदस्य बनाए जाते थे वो राजा के प्रति वफादार होते थे। भोपाल, हैदराबाद जैसे दिगर जो थे वो रियासतें थी जो मूलतः सलाहकार का कार्य करती थी। इन परिषदों के अंदर में जो होते थे शासक बैठक में कुलीन लोगों की शिकायतों को सुनते थे, जो कुलीन लोग थे उनकी शिकायतों को सुना जाता था, ठीक है। परंतु नीति और परिणामों के संबंध में कानूनी अधिकार नहीं थे। जो कुलीन लोग भी थे उनके ऊपर कानून, उनके पास कानूनी अधिकार नहीं दिए जाते थे। कुछ राजवाड़ों में सीमित मताधिकार भी लागू किया गया और कानून बनाने के लिए बजट पर नियंत्रण रखा गया कि किस तरीके से हम इनके ऊपर नियंत्रण रख सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें उस समय चल रही थी एक रियासत, देसी रियासत में। अब इसका इम्पैक्ट क्या होता है? अभी तक मैंने यहाँ पे लोकतांत्रिक आंदोलन के बारे में बात नहीं किया। अब यहाँ पे इम्पैक्ट क्या होता है? इम्पैक्ट इम्पैक्ट ये आता है कि आंदोलनकारी कई सारे जो ग्रुप बनने लग जाते हैं एक देश, एक देसी रियासतों के अंदर में, जहाँ पर कुछ मांगे होती हैं। सबसे पहला मांग आता है शिक्षा का, भैया कि हमें शिक्षा चाहिए, समान शिक्षा चाहिए, समान अधिकार की मांग करते हैं, भैया समान अधिकार तो दो कम से कम थोड़ा बहुत, ठीक है। उसके साथ साथ में क्या करते हैं, मताधिकार का मांग करते हैं, भैया हमें भी वोटिंग का अधिकार दे दो, हम भी वोट करें, ठीक है। साथ साथ में क्या होता है कि चलो यार आप ये सब मत दो, कम से कम ना एक ऐसा ग्रुप हमारा बना दो जो हमारी बात ना आप तक पहुंचा सके, मतलब एक पार्टी का निर्माण करने का टाइम वो दो, ठीक है। फिर उसके बाद पार्टी के अंदर में निष्पक्ष वोटिंग का अधिकार दो। तो इस तरीके से जो मांग होने लगती है ना, वही यहाँ पर दिखाता है प्रजातांत्रिक आंदोलन की शुरुआत, जहाँ पे लोग अपने अधिकारों की मांग करते हैं कि किस तरीके से मुझे स्वतंत्रता चाहिए, किस तरह से जो मेरे साथ जो चीज़ें हो रही है उसको किस तरह से मैं आगे बढ़ा सकता है, उन सब चीज़ों की यहाँ पे मांग की जाती है और वही यहाँ पे प्रजातांत्रिक लोकतंत्र की हम बात करते हैं। ठीक है, कि जो नीति राजवाड़े जो अपना रहे थे, किस तरह से हस्तक्षेप की जो नीति होती थी, शिक्षा के ऊपर में किस तरह से मांग की गई, ठीक है, राजवाड़ों की जो निरंकुशता था उसको कम करने के लिए क्या क्या चीज़ें कहा गया, ठीक है, शिक्षा को कैसे प्रतिनिधित्व द्वारा जवाबदेह सरकार के प्रति तय किया गया, उन सब चीज़ों के ऊपर में जब बात किया गया तो ये प्रजातांत्रिक लोकतंत्र के रूप में जाना गया। ठीक है, समझ में आता है। अगला यहाँ पे क्वेश्चन आता है आपका जो इंपॉर्टेंट है, भारत छोड़ो आंदोलन पर टिप्पणी लिखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स। जब यहाँ पे आप बात करते हो कि भारत छोड़ो आंदोलन है क्या भैया, भारत छोड़ो आंदोलन किस तरह का, किस प्रकार का था, तो सबसे पहला चीज़ यहाँ पे आता है कि भारत छोड़ो आंदोलन जबकि जब हम बात करते हैं तो इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत 8 अगस्त 1942 को माना जाता है भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई और उन्नीस सौ सैंतालीस में जाकर हमारा देश आज़ाद हुआ। इसका लक्ष्य क्या था कि ब्रिटिश साम्राज्य का पतन करना, जो ब्रिटिश उपनिवेशवाद था उसका पतन करना, और गांधी जी के जो आह्वान पर ये संपूर्ण भारत के अंदर में आंदोलन की शुरुआत हो गई थी। गांधी जी द्वारा भारत अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा दिया गया, जिसके बाद ये जो आंदोलन था बहुत जोरों शोरों से पूरे भारत में फैला। गांधी जी को इसके कारण से गिरफ्तार कर लिया गया था, जो ये नारा दिया गया था अंग्रेजों भारत छोड़ो, उसके बाद इनको गिरफ्तार कर लिया गया। अंग्रेजों द्वारा भारत छोड़ो के नारे को यूसुफ अली, जो मतलब मेन था ना यूसुफ, अंग्रेजों भारत छोड़ो को जो नारा था किसने दिया था, तो यूसुफ मेहर अली के द्वारा लाया गया था, जिसको गांधी जी ने उसको आगे वहां पे बोला था और उसको आगे बढ़ाया था। ठीक है, गांधी जी ने अपने जो आरंभ में, ठीक है, करो या मरो का जैसे नारे दिए, जो मतलब जब वो आंदोलन का स्टार्ट हुआ तो वहाँ पे करो या मरो का नारा था, या फिर आप देश को जीत जाओ या फिर गुलाम बन के रहो, इस तरह की जो चीज़ें थी वो बोली गई, करो या मरो के, ठीक है, नारा दिया गया। इस आंदोलन का जो था अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है इसको, ठीक है, क्योंकि अगस्त के अंदर में पूरा आंदोलन हुआ था, जिसके कारण इसे अगस्त की क्रांति भी बोला जाता है। अगर भारत छोड़ो आंदोलन की जगह पे पूछा जाए कि भारत के अंदर में अगस्त क्रांति कब हुई, तो भी आपको यही आंसर लिखना है, ये याद रखना है। इस आंदोलन का मेन कारण क्या था, तो क्रिप्स मिशन कर की जो विफलता हुई, जो क्रिप्स मिशन भारत के अंदर में लाया गया था, उसकी विफलता के कारण से आंदोलन किया गया। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत के अंदर में क्या, भारत की जो भागीदारी रही विश्व युद्ध के अंदर में, जो भारत की स्थिति बनी, आर्थिक कमजोरी बनी, आर्थिक हालत जिस प्रकार के थे, उसके बाद ये आंदोलन किया गया। ब्रिटिश विरोधी जो भावना थी भारत के अंदर में बहुत ज़्यादा उग्र हो चुकी थी, उसके कारण से आंदोलन हुआ। जो आंदोलन का जो था वो केंद्रीकरण था, पूरा जो भारत के अंदर में केंद्रीकृत, मतलब एक भावना में, एक लय में पूरा आंदोलन बह रहा था, जिसके कारण से ये आंदोलन चला। अनावश्यक वस्तुओं, जो अब आवश्यक वस्तु थे उसकी कमी होती चली गई भारत के अंदर में, भुखमरी छाती चली गई, आर्थिक मंदी के दौर में चला गया, महंगाई दर बहुत ज़्यादा ऊंचा हो गया, और जिसके बाद से लोग इस तरह के आंदोलन करने के लिए मजबूर हुए और ये आंदोलन स्टार्ट किया गया।
क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बात करते हैं। भारत में साम्राज्यवाद के विरुद्ध गांधीवादी रणनीति का विश्लेषण कीजिए। साम्राज्यवाद के विरुद्ध में गांधीवादी रणनीति किस प्रकार की थी? अब देखो, जब यहाँ पे हम बात करते हैं साम्राज्यवाद के विरुद्ध गांधीवादी रणनीति, मतलब सिंपल सी बात, गांधी जी की कुछ अपनी विचारधारा रही जहाँ पे वो क्या बात करते हैं कि जैसे ही उनका असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन में जो महत्वपूर्ण योगदान रहा, इसके बाद में हिंदू मुस्लिम जो थे साथ साथ में कार्य करने लगे। जो गांधी जी चाहते थे कि भारत के अंदर में एकता स्थापित हो। साथ साथ में यहाँ पे आप देखोगे कि आंदोलन में गिरफ्तार में जो अल्पसंख्यक जो थे वो ज़्यादातर मुस्लिम लोग यहाँ पे और बाकी जाति के लोग यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। जातिगत भेदभाव, अस्पृश्यता का जो आंदोलन था वो प्रमुख मुद्दे के तौर पे माना गया। ठीक है, वहाँ पे एक व्यक्ति का नहीं था आंदोलन कि भैया एक व्यक्ति का आंदोलन, तो उसके अंदर में सभी व्यक्तियों को अलग अलग तरीके से शामिल किया गया और ये बताने की कोशिश की गई कि ये देश जो है, ये जो आंदोलन चल रहे हैं किसी एक व्यक्ति, किसी एक पर्सन का नहीं है, सभी की जन भागीदारी होगी इसके अंदर में, सभी लोग इसके अंदर में पार्टिसिपेट करेंगे, जिसके बेसिस पे ये आंदोलन किया गया। ठीक है, आंदोलन का जो आरंभ था देखोगे आप तो ग्रामीण शहरी क्षेत्रों के अंदर में भी उसके अंदर में पार्टिसिपेट किया गया। ठीक है, किसान मजदूरों के लिए भी आंदोलन उसके हिसाब से किया गया और उनके भी अधिकारों की बाकी की बात की गई। आप भारत के अंदर में अभी तक जितने भी आंदोलन हुए ना, जो भी उसके अंदर में पार्टिसिपेट कर रहा है, सभी वर्गों को खुश करने के लिए उनके मुद्दे उठाए गए कि अगर आप इस आंदोलन के अंदर में आते हो तो मैं ये चीज़ यहाँ पे करूँगा, ठीक है, आपका ये वाला काम यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरीके से हर वर्ग को संतुष्ट करने के लिए हर वर्ग के हिसाब से आंदोलन को वहाँ पे आगे बढ़ाया गया, ये यहाँ पर हम बात करते हैं। तो गांधीवादी ने किस तरह से, जो गांधी गांधी जी थे उनका क्या रणनीति था साम्राज्यवाद के खिलाफ, वो यहाँ पे आपको बताना कि जैसे एकता स्थापित करना, गांव को जोड़ना, गांव और शहर से सभी जगह से आंदोलन का समान स्वरूप होना, ठीक है, महिलाओं का क्या योगदान रहेगा, महिलाओं का क्या स्वरूप रहेगा आंदोलन के अंदर में, सभी चीज़ों को वहाँ पे तय करने की कोशिश की जाती है गांधी जी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर एट, हम जहाँ पे बात करते हैं जमींदारों के प्रति कांग्रेस का रवैया क्या था, नीति क्या थी और समय के साथ में उसमें कैसे परिवर्तित होता चला गया। अब देखो, जमींदारों के प्रति अगर कांग्रेस के रवैये की अगर आप बात करते हो तो यहाँ पे एक ऐसा समय काल बनता है, जब जब समय काल बनता है ऐसा जहाँ पे ये देखा गया कि जो जमींदार लोग थे वो किस तरीके से किसानों पे अपना आधिपत्य कायम करते जा रहे थे, किस तरह से किसानों को दबाते जा रहे थे। उसके बाद में एक स्थिति ऐसी बनती है कि किसान वहाँ पे उग्र होते चले जाते हैं, वहाँ पे आंदोलन की शुरुआत करते हैं और कई सारी नीतियों की मांग करते हैं। अंग्रेज वहाँ पे जो कांग्रेस पार्टी थी वो भी उसका समर्थन करती है, उनकी बातों को आगे लेके जाती है, उसके खिलाफ कानून बनाने की बात करती है। किसानों की मांग क्या थी कि पूरी जमींदारी व्यवस्था को ख़त्म करना चाहिए। पूरी जमींदारी व्यवस्था तो नहीं खत्म हुई, पर जो उनके स्वरूप थे उसको अंत किया गया, पर जमींदार वो फिर भी रहे और उसको माना गया। यहाँ पे जब उसका केस लड़ा जाता है, जमींदारों द्वारा जो केस लड़ा जाता है, उसके अंदर में ये था कि हमें मुआवजे की मांग करते हैं कि जो हमने पैसा लगाया है, जो बाकी चीज़ें की वो हमें मुआवजा दे दो, हम यहाँ पे अपनी चीज़ें खत्म करेंगे। तो किस तरह से दोनों के अंदर में चीज़ें चलती हैं, इसका इम्पैक्ट उनकी महंगाई, रोज़मर्रा की व्यवस्था पर किस तरह से पड़ता है, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना होता है इस क्वेश्चन के अंदर में।
क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम बात करते हैं भारतीय संविधान के निर्माण पे टिप्पणी लिखिए। भारत का संविधान निर्माण किस प्रकार से हुआ ये बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको इसका आंसर पता होना चाहिए क्योंकि आप भारत के नागरिक हो और भारत का जो संविधान है सबसे बड़ा लिखित संविधान होने के कारण से आपको इसके बारे में तो कम से कम कुछ ना कुछ आइडिया होना चाहिए। सबसे पहले भारत का संविधान बनकर कितने टाइम में तैयार हुआ था? दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन के अंदर में भारत का संविधान बनकर रेडी हुआ। दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन के अंदर में संविधान रेडी हुआ। भारत का संविधान लागू कब हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को। बनकर तैयार कब हुआ? देखते कितने लोगों को पता है, कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, मैं बहुत एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आप लोगों से कि इतना तो पता होगा कि भारत का संविधान कब बनकर तैयार हुआ। लागू करने का तो मैंने बता दिया आपको। अब देखो, भारत के संविधान के अगर हम बात करते हैं तो भारत के संविधान के अंदर में इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखा गया कि किस तरीके से सभी वर्ग की विचारधाराओं को हम एक साथ लेकर आ सकें। ठीक है, विभिन्न सामाजिक समूह का जो है प्रतिनिधित्व कैसे कैसे किया जा सके। ऐसा ना हो कि दस लोग आए हों और कुछ समाज के लोग रह गए हों और उनकी बात फिर कौन उठाएगा, उनके लेकर कौन कानून बनाएगा, उनकी बातों को कौन रखेगा, इन चीज़ों का भी ध्यान रखा गया। ठीक है, साथ साथ में जो संविधान सभा की बैठक हुई जिसमें कृपलानी, सच्चिदानंद के अनुरोध से सदन के अंदर में अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया, जो 10 दिसंबर 1946 को सदस्यों के स्थायी अध्यक्ष के रूप में प्रस्तावित किया गया और 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा के अध्यक्ष के स्थायी रूप में चुना गया। 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू के लक्ष्य और उद्देश्य के सिलसिले का प्रस्ताव पेश किया गया कि संविधान बनाने का लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, ये यहाँ पे रखा गया, प्रस्ताव पेश किया गया। ठीक है, भारतीय संविधान में अपना काम सुचारू रूप से चलने के लिए अनेक समितियों का निर्माण किया गया। अलग अलग समितियों को अलग अलग तरीके से दिया गया कि भैया आप ये वाला काम करना, वो ये वाला काम करेगा, जिसके बेसिस पे भारतीय संविधान सभा का गठन हो। सबसे पहला आता है संघीय शक्ति समिति, जिसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू, जिसके अंदर में नौ सदस्य थे। फिर उसके बाद आता है बुनियादी बुनियादी अधिकारों और अल्पसंख्यक समिति, जिसके जो सदस्य, इसमें जो सदस्य थे चौवन सदस्य थे और अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। संचालन समिति, जिसके समिति के तीन सदस्य थे, के एम मुंशी अध्यक्ष थे, गोपाल गोपाल स्वामी अय्यर अंगय्यर करके थे वो, तथा भगवान दास, ये इसके तीन सदस्य थे संचालन समिति के। प्रांतीय सब प्रांतीय संविधान सभा, जिसमें 25 सदस्य थे और अध्यक्ष थे सरदार पटेल। ठीक है, संघीय संविधान समिति, जिसके अंदर में अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू और 15 सदस्य थे। तो अलग अलग समितियों का गठन किया गया जिसके बेसिस पे संविधान का निर्माण किया जा सके। इसके अंदर में मेन चीज़ ये रखी गई कि कैसे हम हर व्यक्ति की ज़रूरतों को पूरी कर सकते हैं, जो मांग है हर समाज की क्या ज़रूरत है, क्या मांग है, उसके बारे में वहाँ पे बात की गई और उसको पूरी करने की कोशिश की गई है। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन एंड होता है। जो दसवां क्वेश्चन आपका टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन है, आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो, टिप्पणी लिखना है। ठीक है, क्या है पूना समझौता, बाकी चीज़ें, ये टिप्पणी वाला क्वेश्चन तो मुझे पसंद नहीं है, तो इसको यहाँ पर ही एंड करेंगे इस वीडियो को।
अगली वीडियो में मैं मिलूंगा दोबारा से अच्छे से एक दोबारा एक नई जोश के साथ में नए वीडियो के अंदर में। तो फ्रेंड्स अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, कुछ अगर समझ में नहीं आ रहा, कहीं पे कुछ कंफ्यूजन है कि हाँ ये वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया, ये वाला पॉइंट समझ में नहीं आया, तो आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हो या फिर व्हाट्सअप पे मुझसे जुड़ सकते हो। व्हाट्सअप पे जुड़ने के लिए कमेंट करना, मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ सकते हो। एंड यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करेंगे। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.